मित्रो कल ग्यारा उक्टोबर है, जय प्रकाष्टी का जन्म दिन है, जयन्ति है, और कल से यहां जन्चेत्रा यात्रा आरंब होने जा रही है, मैं कल प्राते काल यहां से जाऊंगा, जय प्रकाष्टी के जन्म स्थान पर, जो के विहार और उक्तर प्रदेश की सीमा पर से थें, सिताब दिया रहा है, और वहां से यात्रा शुरू करके, और बीस नमंबर को वापस दिल्ली पहुंचूँगा, अनुमान है के बीस नमंबर का आर्थ होगा, शीत कालीन सत्र से पहले, अनुमान है के 21 तारीक को शाज शुरू हो, बीस से पहले शुरू नहीं होगा, यही एक अनुमान है, अगर शुरू होगा, तो भी बीस को ही मेरा वापस, वापसी का कारकम बना हुआ है यहाँ पर, और मैं मानता हूँ के मेरी पिछली यात्रा में बल इस बात पर था, के 50 साल बीट जाने के बाद भी, आजादी के भारत में अगर समस्याओं का निलाकरण नहीं हुआ है, जैसी अपेक्षा थी, स्वतंत्रता के लिए संगर्श करने वाले लोगों के मन दे, तो उसका कारण है के हमने जैसा शासन संभाला, वह कोई अच्छा शासन नहीं था, उसमें काफी कमिया थी, खास करके विकास की दुख्टी से, और इसी लिए बल इसी बात पर था के देश को सुशासन दिया जाए, और अपनी पार्टी की ओर से मैंने कहा था के हम को जहां पर भी अवसर मिलेगा, हम कोशिश करेंगे के अच्छा शासन दें, और विकास पर ध्यान दें। यह यात्रा मेरी 1997 में थी, तब यह कलपना नहीं थी कि अगले साली चुनाव हो जाएगा लोकसभाटा। लेकिन हुआ और उसमें देश की जनता ने हमें अवसर दिया, जो अवसर छे साल तक चला, एक साल बाद दुबारा फिर से चुनाव लड़ना पड़ा, लेकिन दोनों बार जीत करके, और 2004 तक वाजपईजी देश के प्रधान मंत्री रहे, उनके नेतरत्व में इंडिये की सरकार चली, और कुल मिला करके मैं कह सकता हूँ के, अच्छा शासन, विकास केंदृत शासन, इस प्रकार का शासन दिया, आज हम विपक्षी दल हैं केंद्र में, और विपक्षी दल के नाते, अपनी भूमी का प्रभवी रूप से निभा रहे हैं, लेकिन पिछले दिनों में जो नेत्रुत्व देश को मिला है, उसके करण जनत्ता के मन में पिछले साल भर में आक्रोश बढ़ता गया है, महंगाई के करण, भ्रष्टाचार के करण, विदेशों में रखे हुए काले धन को वापस लाने के बारे में प्रेत्नों में कमी होने के करण, या दह होने के करण, ये सब फैक्टर्स मिला करके जनता में आक्रोश बढ़ता गया है, और उस आक्रोश का कारण अगर कोई कहा जाए तो इसमें कोई संदे नहीं है, कि UPS सरकार का नेत्रत्व उसका प्रमुक कारण, और उनके नेत्रत्व की कमी के कारण, मैं मानता हूँ कि सारी की सारी राजनितिक व्यवस्था, उसके बारे में भी अनास्था पैदा होती है, नहीं तो हमारा लोक तंत्र वह दुन्या की नजरों में भारत की एक बहुत बड़ी ताकत है, यहां तक कि जब भारत स्वतंत्र हुआ था और हमने लोक तंत्र अपलाया, सम्विधान सभा में स्विकार हुआ कि संसदिय लोक तंत्र के माध्यम से हम काम करेंगे, तो ऐसे बहुत सारे लोग थे, खास करके पश्टिम में, जो आलोचना किया करते थे, कि क्या लोक तंत्र होगा हिंदुस्तान में, कि जहां पर इतनी निरक्षरता है, और इतने लोग हैं कि जिनका कोई ही संचार साधनों से कोई संबन्ध लई, और जिस प्रकार की भाशा बोली जाती थी उन दुनों में, पश्टिम के लोगों द्वारा, खास करके, यूके के, कि इंदुस्तान में लोक तंत्र सपल नहीं हो सकता, है थोड़ा बहुत है, तो इसलिए है कि पर्णित नहरू जैसे लोग है, कि जो बड़ी निष्टा रखते हैं लोक तंत्र में और पश्चिम की, हू आफ्टर नहरू की चर्चा इतनी जादा नहीं होती थी, जितनी वाट आफ्टर नहरू, कि उसके बाद कुछ लोक तंत्र बचेगा क्या, मैं इस बात का जिकर इसलिए कर रहा हूँ, कि मैं मानता हूँ कि जितनी क्षती लोक तंत्र की UPA के काल में हुई है, उतनी पहले कभी नहीं, हम बहुत सारी बाते लोक तंत्र में सुधार लाने के लिए, चुनाव सुधार आदिये, वो सब करते रहते थे, लेकिन किसी एक पार्टी के कारण या किसी एक सरकार के कारण इतना नुक्सान हुआ है, ऐसा नहीं लगता था। मुझे स्पुर्ण है कि हमारी तरफ से वाजपई जी शायद उन में से प्रमुख थे, जन्होंने सबसे पहले चुनाव सुधार का सवाल उठाया था, वे बैक इन 1970, कि वह हिंदुस्थान में चुनाव सुधार होना चाहिए, और एक कमिटी भी बनी थी, मैं उस समय राज्यसभा में था, मुझे भी उसमें रहने का आपसर मिला। मैं इस बात का जिकर इसलिए कर रहा हूं कि मैं मानता हूं कि यूपीय जब संकट में आई, 1900 and 2006 में और 2008 में और वो संकट यो था, वो इस कारण था कि यूपीय ने तै किया कि हम अमेरिका से समझोता करेंगे और nuclear deal करेंगे और उनके एक सहीयोगी पार्टनर जो कि प्रमब पार्टनर थे और उनके साथ काफी देल तक थे left front वाले उन्होंने कहा कि हम इसका विरोध करते हैं और हम विरोध करते हैं और उनके विरोध करने के बाद ultimately वो अलग हो गए अलग हो गए तो उनकी majority चले गए minority में आ गए और उसी समय स्वाभविक रूप से उनको विश्वास मत प्राप्त करने के लिए कहा गया और वो विश्वास मत प्राप्त करने के लिए उन्होंने जिस प्रकार के मार्ग अपनाए जो जो कुछ किया जो के दुडिया को ग्यात है और खास करके हमारे तीन सांसदों ने जिस प्रकार से उनको एक्स्पोस किया, उसमें हमको भी जानकारी थी कि इनको इस प्रकार के ब्राइप्स दिये जा रहे हैं और वो ब्राइप्स जो हैं वो जाकर के वो दिखाएंगे लोगों को कि हमको ब्राइप्स दिये हैं और उन्होंने किया और सही लिखा था हिंदू ने बहुत विस्तार से के इसके बाद यह सरकार किसी भी प्रकार की मैटिक ताका दावाद नहीं कर सकते उननीस लोगों को क्रॉस वोटिंग करवाया और वो ब्राइब्स दे करके करवाया और मैं मानता हूँ कि वो एक टर्निंग पॉइंट रहा है हिंदूस्तान के लोक तंत्र की साख में नॉर्मली रिष्वत देने वाला ब्राइब देने वाला चुपके से करता है लेकिन इन्होने चुपके से करने की बजाय तो बिलकुल दे फ्लॉंते वार रहा आज के मेरे वक्तव में मैने इस बात पर बल दिया है कि यह जो एफिकल बिलकुल देख रहा है जाई रहा है इन्होने। एफिकल बड़ुट को पास पर देख जाए अफिकल इस धन्य। बड़ुट रहा है। तो मेरे मन में ये था कि पिछली बार तो मैंने अच्छा शासन विकास इस पर बल दिया, इस बार बल दूगा कि अच्छी राजनी थी, इमांदार राजनी थी, और लोकतंत्रिय राजनी थी, इसको जितनी मात्रा में हम आगे बढ़ा सकेंगे और जनत्ता उसमें बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकती है। मैं साधुवाद देता हूँ सिवल सुसाइटी के संगठनों को जिन्होंने पिछले दिनों में भरष्टाचार के इशू को ले करके, लोगपाल के इशू को ले करके, काले धन के इशू को ले करके और जनत्ता में चेतना पैदा की है इसके खिलाफ। मेरा कार्या ये होगा कि इस चेतना को और बढ़ाना जितना बढ़ा सकें। क्योंकि मैं मानता हूँ के civil societies, civil organizations उनकी अपनी उपयोगिता है। लेकिन democracy को मजबूत करने के लिए रागनेतिक दलों की बहुत जादा जवाबदारी है। The health of democracies depends very much on political parties and their own health and cleanliness. और इस करन बल है इस बार के हमारी party और हमारे सहयोगी दल जो भी है वो जितनी मात्रा में देश भर में good governance and clean politics में involved होकर के जनता में जागरती पैदा करें उतना अच्छा होगा।